आपके कंप्यूटर या लैपटॉप में भी इस तरीके की एरर आ रही है Boot device not found, तो आप इसको घर पर कैसे ठीक कर सकते हो मैं आज आपको बताने वाला हूँ। मैंने इसके ऊपर पहले बहुत सारी वीडियो बना दी है, पर मैं आज आपको कुछ नए तरीके से बताऊंगा कि आप इसे कैसे ठीक कर सकते हैं। सबसे पहला मेथड जो मैंने पहले बताया था आप उसी तरह से ट्राई कर सकते हो। उसके लिए आपको यहाँ से आपका जो लैपटॉप है या कंप्यूटर जो भी आपको पहले यहाँ से शटडाउन कर देना है। मैंने इसका पावर बटन दबा के इसको शटडाउन कर दिया है। शटडाउन करने के बाद मैं इसको वापस से चालू कर देता हूँ और चालू करने के बाद इसका Hp का बायोस की होता है F10, तो मैं F10 बार बार दबाऊंगा और इसके बायोस में जाऊंगा। जैसे मैं इसको यहाँ से कंट्रोल अल्ट डिलीट दबा के इसको रिस्टार्ट कर देता हूँ और बार बार यहाँ पर F10 दबाऊंगा और इसके बायोस में एंटर करूँगा। तो हमने यहाँ पर Hp के बायोस में एंटर कर लिया है। बायोस में जाने के बाद हमको यहाँ पर एस्केप देना है और सबसे पहले हमको ये चेक करना है कि अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में हार्ड ड्राइव शो कर रही है या नहीं कर रही है। उसके लिए आपको सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन पे जाना है और यहाँ पर बूट ऑप्शन है, बूट ऑप्शन में जाना है और आपको यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन करके चेक करना है कि आपके यहाँ पर हार्ड ड्राइव या एसएसडी जो भी हो बता रही है या नहीं बता रही है। तो यहाँ पर भी आपकी ई साटा ड्राइव है लेकिन उसके अंदर आपको कुछ बता नहीं रहा है, मतलब आपके यहाँ पर एसएसडी या हार्ड ड्राइव जो भी आपने स्टोरेज डिवाइस लगाया है वो यहाँ पर शो नहीं हो रहा है। तो उसके लिए आप एक ये तरीका आजमा सकते हो कि आपके लैपटॉप या कंप्यूटर जो भी आपका है उसको पहले आपको शटडाउन करना है। शटडाउन करने के बाद इसका पीछे से आपको जो बैक बॉटम होता है आपको इसको पहले खोल देना है। इसको खोलने के लिए यहाँ से एक स्लाइड करेंगे और स्लाइड करने के बाद यहाँ पर आप देखोगे कि यहाँ पर अपनी जो स्टोरेज डिवाइस है एसएसडी कार्ड है वो हमारी निकल गई है, इसलिए यहाँ पर No boot device found आ रहा था। तो हम क्या करेंगे, इसको अपने वापस लेते हैं ऐसे करके और यहाँ से लगा देते हैं। इसको हमने लगा दिया है। लगाने के बाद हम इसका वापस से अपना जो कवर है इसका कवर हम फिट कर देंगे। हमने फिट कर दिया। फिट करने के बाद अब हम इसको चालू करते हैं। हमने इसका पावर बटन दबाया। पावर बटन दबाने के बाद हम इसको चेक करेंगे कि इसमें ये अपना ओएस जो है चालू होता है या नहीं होता है। मैंने इसको पावर बटन दबा के चालू कर दिया है। चालू होने के बाद अभी हमको पता पड़ जाएगा हमारा स्टोरेज डिवाइस में प्रॉब्लम था कि किसमें प्रॉब्लम था। यहाँ पर अपना जो लैपटॉप का एसएसडी कार्ड होता है वो यहाँ पर निकल गया था, इसलिए आपके कंप्यूटर में No boot device found आ रहा था। ऐसी प्रॉब्लम को आप घर पे भी ठीक कर सकते हो। और ऐसी लॉन्ग वीडियोस देखने के लिए Birju Infosys को लाइक करें, शेयर करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।